हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sonu online Guru में। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं वर्दी वाली क्लास। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है। इस क्लास में आप लोगों को देखने को मिल जाएगा यूपी जीके के top 50 क्वेश्चन, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों यूपी में होने वाली किसी भी परीक्षा में यूपी जीके से रिलेटेड 100% क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये क्लास आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। जो भी बच्चे UP POLICE CONSTABLE भर्ती 2024 की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये क्लास बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को बिना स्किप किए आप लोगों को एक बार जरूर देख के जाना है, क्योंकि अगर वर्दी पाना है तो वर्दी वाली क्लास देख के जाना जरूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, उत्तर प्रदेश को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था? उत्तर प्रदेश को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था? आपका सही जवाब होगा option number A, United Province. देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में नागों का प्रधान केंद्र कौन सा था? उत्तर प्रदेश में नागों का प्रधान केंद्र कौन सा था? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, मथुरा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश राज एक्ट पर गवर्नर जनरल द्वारा कब हस्ताक्षर किए गए? उत्तर प्रदेश राज एक्ट पर गवर्नर जनरल द्वारा कब हस्ताक्षर किए गए? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, 7 दिसंबर 1947। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश पंचायत राज संशोधन अधिनियम कब पारित किया गया? उत्तर प्रदेश पंचायत राज संशोधन अधिनियम कब पारित किया गया? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, 1994 में। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री पद पर सबसे अधिक समय तक रहने वाले व्यक्ति का नाम बताइए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार परीक्षाओं में पूछा गया क्वेश्चन है, तो ध्यान दीजिएगा आप लोग। उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री पद पर सबसे अधिक समय तक रहने वाले व्यक्ति का नाम बताइए। आपका सही जवाब होगा option number A, Govind Ballabh Pant. देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में सबसे अल्प समय तक कौन मुख्यमंत्री के पद पर रहे? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इससे पहले आप लोगों ने देखा कि उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक समय तक कौन रहे थे मुख्यमंत्री के पद पर। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में सबसे अल्प समय तक कौन मुख्यमंत्री पद के पद पर रहे हैं।
आपका सही जवाब होगा option number C Tribhuvan Narayan Singh. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा आप लोग। सबसे अधिक समय तक कौन रहे हैं? तो यहाँ पर देखिए सबसे अधिक समय तक रहे हैं गोविंद बल्लभ पंत, और सबसे कम समय तक कौन रहे हैं? तो सबसे कम समय तक रहे हैं त्रिभुवन नारायण सिंह। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, उत्तर प्रदेश के राज्यपाल का नाम बताइए। उत्तर प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल का नाम बताना है आप सभी लोगों को। तो आपका सही जवाब होगा option number D Anandiben Patel. देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी राज्यपाल। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, उत्तर प्रदेश में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? उत्तर प्रदेश में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी राष्ट्रपति। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, उत्तर प्रदेश में स्थानीय स्वायत्त शासन का ढांचा किस प्रकार का है? उत्तर प्रदेश में स्थानीय स्वायत्त शासन का ढांचा किस प्रकार का है? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी त्रिस्तरीय। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, उत्तर प्रदेश में विधानसभा को भंग करने का अधिकार किसे है? उत्तर प्रदेश में विधानसभा को भंग करने का अधिकार किसे है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा आप सभी लोग। आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए राज्यपाल को। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, अशोक द्वारा निर्मित भारत का राज चिन्ह सिंह स्तंभ उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? अशोक द्वारा निर्मित भारत का राज चिन्ह सिंह स्तंभ उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी सारनाथ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, गुप्त काल में उत्तर प्रदेश के कौन से नगर व्यवसाय, शिक्षा व कला के प्रमुख केंद्र थे? गुप्त काल में उत्तर प्रदेश के कौन से नगर व्यवसाय, शिक्षा व कला के प्रमुख केंद्र थे? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी ये सभी, मथुरा, कौशाम्बी और प्रयाग। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ? प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा आप सभी लोग।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी अठारह सौ सत्तावन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व प्रसिद्ध ताजमहल उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्थित है? इसका आंसर तो आप सभी लोगों को पता होगा, अगर नहीं पता हो तो पता होना चाहिए। विश्व प्रसिद्ध ताजमहल उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्थित है? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी आगरा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, बौद्ध धर्म की ब्रजयान शाखा का उदय उत्तर प्रदेश में कहाँ पर हुआ? बौद्ध धर्म की ब्रजयान शाखा का उदय उत्तर प्रदेश में कहाँ पर हुआ? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी सारनाथ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सन में उत्तर प्रदेश का नाम संयुक्त प्रांत रखा गया? किस सन में उत्तर प्रदेश का नाम संयुक्त प्रांत रखा गया? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ सैंतीस में। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रारंभ सर्वप्रथम किस नगर में हुआ? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान देना है आप लोगों को। देखिए उत्तर प्रदेश में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रारंभ सर्वप्रथम किस नगर में हुआ? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी मेरठ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश भारतीय गणतंत्र का एक पूर्ण राज्य किस सन में बना? उत्तर प्रदेश भारतीय गणराज्य का एक पूर्ण राज्य किस सन में बना? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी 26 जनवरी 1950। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, उत्तर प्रदेश के किसान आंदोलन का नेतृत्व किस नेता ने किया? उत्तर प्रदेश के किसान आंदोलन का नेतृत्व किस नेता ने किया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा आप लोग, किसान आंदोलन पूछता है। आपका सही जवाब होगा option number D Pandit Jawaharlal Nehru. देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में काकोरी षड्यंत्र कांड कब हुआ? उत्तर प्रदेश में काकोरी षड्यंत्र कांड कब हुआ? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी 9 अगस्त 1925 में। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में चंद्रवार का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था? उत्तर प्रदेश में चंदवार का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था?
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए ग्यारह सौ चौरानवे में। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, उत्तर प्रदेश में खानवा का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था? उत्तर प्रदेश में खानवा का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी 1527 में। उत्तर प्रदेश के आगरा नगर पर बाबर ने कब अधिकार किया? उत्तर प्रदेश के आगरा नगर पर बाबर ने कब अधिकार किया? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी 1526 में। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, उत्तर प्रदेश में सामूगढ़ का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था? उत्तर प्रदेश में सामूगढ़ का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी सोलह सौ अंठावन में। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में प्रसिद्ध बुलंद दरवाजा कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोगों को पता होना चाहिए कि उत्तर प्रदेश में प्रसिद्ध बुलंद दरवाजा कहाँ स्थित है। आपका सही जवाब होगा option number A Fatehpur Sikri. देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, उत्तर प्रदेश में चौखंडी स्तूप कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश में चौखंडी स्तूप कहाँ स्थित है? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी सारनाथ में। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में अयोध्या में स्थित शिलालेख किस काल का है? उत्तर प्रदेश में अयोध्या में स्थित शिलालेख किस काल का है? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी शुंग काल का। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में मुगल कालीन लाल किला कहाँ पर स्थित है? उत्तर प्रदेश में मुगल कालीन लाल किला कहाँ पर स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा आप सभी लोग। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी आगरा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, उत्तर प्रदेश के मथुरा नगर में किस शासक का स्तंभ लेख स्थित है? उत्तर प्रदेश के मथुरा नगर में किस शासक का स्तंभ लेख स्थित है? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी अशोक का। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, उत्तर प्रदेश में अकबर की रानी जोधाबाई का महल कहाँ पर स्थित है? उत्तर प्रदेश में अकबर की रानी जोधाबाई का महल कहाँ पर स्थित है?
आपका सही जवाब होगा option number A Fatehpur Sikri. देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस नगर में दिया सलाई बनाने का कारखाना नहीं है? उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस नगर में दिया सलाई बनाने का कारखाना नहीं है? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी आगरा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में त्रिवेणी स्ट्रक्चरल लिमिटेड कारखाना स्थित है? उत्तर प्रदेश के किस जिले में त्रिवेणी स्ट्रक्चरल लिमिटेड कारखाना स्थित है? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी इलाहाबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में सीमेंट के कारखाने कहाँ पर स्थित हैं? उत्तर प्रदेश में सीमेंट के कारखाने कहाँ पर स्थित हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा आप लोग। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी चुर्क एवं डल्ला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का सूक्ष्म यंत्र बनाने का प्रमुख औद्योगिक केंद्र कौन सा है? उत्तर प्रदेश का सूक्ष्म यंत्र बनाने का प्रमुख औद्योगिक केंद्र कौन सा है? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए लखनऊ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में मान्यता प्राप्त स्टॉक एक्सचेंज है। उत्तर प्रदेश में मान्यता प्राप्त स्टॉक एक्सचेंज है। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी कानपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश कितने संभागों में विभक्त है? उत्तर प्रदेश कितने संभागों में विभक्त है? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी अठारह। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के जिले का सबसे बड़ा अधिकारी क्या कहलाता है? उत्तर प्रदेश के जिले का सबसे बड़ा अधिकारी क्या कहलाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान देना आप सभी लोगों को। उत्तर प्रदेश के जिले का सबसे बड़ा अधिकारी क्या कहलाता है? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए जिलाधीश। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, उत्तर प्रदेश की मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? उत्तर प्रदेश की मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है?
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी विधानसभा के प्रति। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूरे उत्तर प्रदेश को कुल कितने निर्वाचन क्षेत्रों में विभाजित किया गया है? पूरे उत्तर प्रदेश को कुल कितने निर्वाचन क्षेत्रों में विभाजित किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान देना आप सभी लोगों को। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी 404। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर महात्मा बुद्ध ने निर्वाण प्राप्त किया था? उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर महात्मा बुद्ध ने निर्वाण प्राप्त किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान देना है आप सभी लोगों को। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी कुशीनगर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, प्रसिद्ध दशावतार मंदिर उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? प्रसिद्ध मंदिर दशावतार मंदिर उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान देना है आप सभी लोगों को कि प्रसिद्ध दशावतार मंदिर उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए देवगढ़। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, उत्तर प्रदेश के प्रसिद्ध संगीतज्ञ स्वामी हरिदास किस मुगल शासक के समयकालीन थे? उत्तर प्रदेश के प्रसिद्ध संगीतज्ञ स्वामी हरिदास किस मुगल शासक के समकालीन थे? आपका सही जवाब होगा option number A Akbar. Next question है, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक प्रचलित लोक नृत्य निम्नलिखित में से कौन सा है? उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक प्रचलित लोक नृत्य निम्नलिखित में से कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान देना है आप सभी लोगों को। उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक प्रचलित लोक नृत्य बताना है आप लोगों को। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी नौटंकी। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का कौन सा लोक नृत्य गुजरात के डांडिया नृत्य जैसा है? उत्तर प्रदेश का कौन सा लोक नृत्य गुजरात के डांडिया नृत्य जैसा है? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी पाई डंडा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का छोलिया नृत्य गति किस जाति में प्रचलित है? उत्तर प्रदेश का छोलिया नृत्य गति किस जाति में प्रचलित है?
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, राजपूत जाति। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, उत्तर प्रदेश की वर्तमान राजधानी कौन सा नगर है? उत्तर प्रदेश की वर्तमान राजधानी कौन सा नगर है? इसके बारे में सबको जानकारी होना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा आप सभी लोग, सबको पता भी होगा। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, लखनऊ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, पूर्वी उत्तर प्रदेश में अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान देना है आप सभी लोगों को। पूर्वी उत्तर प्रदेश में अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, कुंवर सिंह ने। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, 1905 के बनारस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? 1905 के बनारस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, बनारस ने। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, औरंगजेब ने अपने भाई सूजा को प्रदेश के किस नगर के निकट पराजित किया था? औरंगजेब ने अपने भाई सूजा को प्रदेश के किस नगर के निकट पराजित किया था? आपका सही जवाब होगा इलाहाबाद। इलाहाबाद का वर्तमान नाम क्या है? तो इलाहाबाद का वर्तमान नाम हो गया है प्रयागराज। इलाहाबाद का वर्तमान नाम हो गया है प्रयागराज, ये भी आप लोग ध्यान रखिएगा। तो ये थे यूपी जीके के top 50 क्वेश्चन, जो कि यूपी में होने वाले किसी भी परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो यदि अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, जिससे ऐसे ही इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल वीडियोज आप लोगों को हमेशा हमारे चैनल पर देखने को मिलती रहे। Thanks for watching friend, bye bye.